हेलो दोस्तों, शुरू करते हैं income from house property for the CA inter. बहुत ही छोटा सा टॉपिक है और एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। सेक्शन 22 से लेकर 27 तक, इस इनकम टैक्स के सेक्शन 22 से लेकर 27 तक जो प्रोविजंस है वो Income from House Property की बात करते हैं। इस हेड में इनकम टैक्सेबल तब होगी, इस हेड में इनकम टैक्सेबल कब होगी ये आपको बताता है चार्जिंग सेक्शन 22। सेक्शन 22 बताता है कि कब इस हेड में आपकी इनकम टैक्सेबल होगी। सबसे पहले आपके पास कोई प्रॉपर्टी होनी चाहिए, प्रॉपर्टी होनी चाहिए और आप उस प्रॉपर्टी के ओनर होने चाहिए, तब इस हेड में आपकी जो प्रॉपर्टी है वो टैक्सेबल होगी। प्रॉपर्टी का मतलब क्या है? बिल्डिंग और land upper appertaining to there to. तो प्रॉपर्टी का मतलब देखा बिल्डिंग और लैंड अपर्टेनिंग there to. अब लैंड मतलब जो बिल्डिंग के आसपास वाला जो एरिया है, यहाँ पे मतलब किसी लैंड पे अगर कोई बिल्डिंग बनी है और उसके और उसके चारों तरफ अगर कोई भी जहाँ पर कोई पार्किंग या फिर आपकी गार्डन वगैरह बना हुआ है तो वो भी आपका प्रॉपर्टी की डेफिनेशन में आएगा। तो यहाँ पे दो कंडीशन है, पहली कि आपके पास कोई प्रॉपर्टी होनी चाहिए और उस प्रॉपर्टी से उस प्रॉपर्टी के आप ओनर होने चाहिए, उस प्रॉपर्टी से आपको इनकम होनी चाहिए। कुछ नोट्स देखते हैं, तो वो जो इनकम है आपकी टैक्सेबल हो जाएगी, सेक्शन 22 बोल रहा है हाउस प्रॉपर्टी हेड में। अब income from vacant land, vacant land is chargeable to tax under the head PGB, sorry under the head income from other source. क्योंकि यहाँ पे हमने देखा प्रॉपर्टी की डेफिनेशन में, प्रॉपर्टी की डेफिनेशन में वेकेंट लैंड नहीं आ रही, इसलिए अदर सोर्स की इनकम बनेगी। अगर कोई वेकेंट लैंड है तो वो प्रॉपर्टी नहीं है, इसलिए उस पर जो आपकी रेंटल इनकम आएगी वो अदर सोर्स के अंदर जाएगी। पॉइंट नंबर 1 ने ऐसा बोला। Point number 2, note number 2, if a owner of property use such property for his business और profession then it, it is not taxable under this head. अगर आपके पास कोई प्रॉपर्टी है और आप उसको बिजनेस करने के लिए यूज़ करते हो या फिर उस पर उस प्रॉपर्टी की से कोई, कोई प्रोफेशन करते हो उस प्रॉपर्टी के साथ, प्रॉपर्टी पर अपना कोई, तो जो आपकी जो इनकम और तो जो आपकी प्रॉपर्टी है वो टैक्सेबल नहीं होगी इस साइड के अंदर। दूसरा पॉइंट ये बोलता है। थर्ड पॉइंट बोलता है where assessee is engage in a business of letting out of property. अगर आपका जो बिजनेस है ना वो प्रॉपर्टी को भाड़े पे देने का है तो उस केस में क्या होगा, आपकी इनकम, आपको जो भाड़े पे भाड़े की इनकम होगी, प्रॉपर्टी को भाड़े पे देने से जो इनकम होगी ना वो टैक्सेबल आपकी पीजीपी हेड में होगी, क्योंकि आपके लिए वो बिजनेस है, आपकी हाउस प्रॉपर्टी की इनकम नहीं है। Note number 4, note number 4 बोलता है अगर आपने प्रॉपर्टी को कैसे stock in trade, stock in trade held किया होता तो annual value of such property क्या होगी, टैक्सेबल होगी Income from House Property में, even if property is held in stock in trade. Stock in trade का मतलब क्या है, मान लो कोई बिल्डर है और बिल्डर ने क्या किया, 10 फ्लैट्स बनाए, 10 फ्लैट बनाए सेल करने के लिए, लेकिन उसमें से ना 10 फ्लैट बनाए और 5 फ्लैट उसने सेल कर दिए, 5 फ्लैट अभी तक सेल नहीं हुए। तो इन जो 5 फ्लैट की जो इनकम है ना, इन 5 फ्लैट की जो इनकम है वो आपकी हाउस प्रॉपर्टी हेड में टैक्सेबल होगी।
वो पीजीपीपी में नहीं जाएगी। अगर आपके लिए जो प्रॉपर्टी है वो स्टॉक इन ट्रेड है, क्योंकि आपका तो बिजनेस है प्रॉपर्टी को कंस्ट्रक्ट करके उसको सेल करना, तो आपके लिए नॉर्मल कोर्स में क्या है, बिजनेस है। आप मान लो डीएलएफ हो, आप बहुत सारे फ्लैट्स बना के सेल करते हो, तो जब तक आप उन फ्लैट्स को सेल नहीं कर देते उनसे जो इनकम आएगी ना आपको, वो Income from House Property के हेड के अंदर टैक्सेबल होगी, पीजीपी के अंदर नहीं होगी। तो अभी तक हमने क्या देखा, सेक्शन 22 ने क्या बोला, एनुअल वैल्यू जो है आपकी प्रॉपर्टी की एनुअल वैल्यू किस हेड में टैक्सेबल होगी, हाउस प्रॉपर्टी हेड में, लेकिन असेसी उस प्रॉपर्टी के ऑनर होना चाहिए, लेकिन आप उस प्रॉपर्टी के ऑनर होने चाहिए। अब प्रॉपर्टी का मतलब क्या है, प्रॉपर्टी का मतलब है बिल्डिंग और लैंड अपर्टेनिंग टू there to. क्या वेकेंट लैंड कोई प्रॉपर्टी है? नहीं, वेकेंट लैंड प्रॉपर्टी नहीं है तो क्या इसको टैक्सेबल नहीं किया जाएगा? टैक्सेबल किया जाएगा, लेकिन Income from House Property में हेड में नहीं, Income from other source head में। सेकंड नोट में हमने पढ़ा, अगर कोई ओनर क्या है अपनी हाउस प्रॉपर्टी को अपने बिजनेस या प्रोफेशन के लिए यूज़ करता है तो वो टैक्सेबल नहीं होगा हाउस प्रॉपर्टी हेड में। थर्ड पॉइंट हमने देखा, अगर कोई असेसी क्या है इंगेज ही है हाउस प्रॉपर्टी को let out करने में, उसका जो नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस है वो रेंट में देना है प्रॉपर्टीज़ को, तो उसके लिए बिजनेस इनकम है ना कि हाउस प्रॉपर्टी में इनकम, तो उसके लिए head house property PGBP head में टैक्सेबल होगी। फोर्थ पॉइंट हमने देखा, अगर आपने जो प्रॉपर्टीज़ है वो स्टॉक इन हेल्ड ऐसे, सॉरी वो आपने हेल्ड करेंगे स्टॉक इन ट्रेड, तो उनकी, उनकी जो एनुअल वैल्यू है वो टैक्सेबल होगी Income from House Property head में, इवन दो कि वो जो आपके लिए पीजीबीपी की इनकम है, स्टॉक इन ट्रेड आपका पीजीबीपी का है। अब for the purpose of income tax, for the purpose of income tax properties can be three type. Income tax के पर्पज से हम प्रॉपर्टीज़ को तीन टाइप्स में बांट सकते हैं, self occupied property, let out property, deemed let out property. Self occupied property का मतलब है ऐसी प्रॉपर्टी जो आपने अपने रेसिडेंस के लिए यूज़ करी हुई है, जिसमें आप खुद रहते हो। Let out property जो आपने रेंट पे दी हुई है किसी को, रेंट इनकम के लिए। सपोज करो मेरे पास दो, दो घर है, मेरे पास दो हाउस प्रॉपर्टी है, हाउस प्रॉपर्टी वन और house property two. House property one में मैं अपनी फैमिली के साथ रहता हूँ, फैमिली और मैं रहते हैं, और हाउस प्रॉपर्टी टू मैंने भाड़े पर दी हुई है मिस्टर गोलू को। तो हाउस प्रॉपर्टी वन जो मेरे लिए सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है और हाउस प्रॉपर्टी टू जो मेरे लिए let out property है। और deemed to, deemed let out property मतलब ऐसी प्रॉपर्टी जो आपने ना तो सेल्फ ऑक्यूपाइड है और ना ही वो let out है, तो जो थर्ड तो वो हम क्या मान ली जाएगी, deemed, deemed let out property मान ली जाएगी। तो सेक्शन 22 हमने खत्म कर दिया। अब सेक्शन 23 पे आते हैं। सेक्शन 23 क्या, हमने सेक्शन 22 में पढ़ा था कि एनुअल वैल्यू जो होगी आपकी हाउस प्रॉपर्टी की वो टैक्सेबल होगी इनकम हाउस प्रॉपर्टी हेड में। तो एनुअल वैल्यू आप कंप्यूट कैसे करोगे, या फिर एनुअल वैल्यू कह लो या फिर नेट एनुअल वैल्यू, इन दोनों का मतलब एक ही है। या तो एनुअल वैल्यू बोल लो या फिर नेट एनुअल बोल लो, शॉर्ट में इसको एनएवी बोलते हैं। तो आपकी एनएवी कैसे निकलती है, जो आपकी ग्रॉस एनुअल वैल्यू होती है ना उसमें से आप property tax actually paid by owner, अगर ओनर ने कोई प्रॉपर्टी के टैक्स पे किए, म्युनिसिपल टैक्सेस या फिर प्रॉपर्टी टैक्स पे किए, जो म्यूनसिपैलिटी लगाती है, जहाँ आप रहते हो वहाँ के लोकल एरिया की जो म्यूनसिपैलिटी होती है या फिर लोकल अथॉरिटीज़ होती है, वो आपकी प्रॉपर्टी पे प्रॉपर्टी टैक्स लगाती है। अगर वो टैक्स अगर ऑनर ने पे किया है, अगर वो टैक्स अगर ऑनर ने पे कर दिया है, पेड बेसिस पर अलाउड होगा, अगर एक्रूड बेसिस पे नहीं पेड बेसिस पे एक्चुअल में पे करना चाहिए, अगर एक्चुअल में पे हो चुका है तो आप उसको ग्रॉस एनुअल वैल्यू से माइनस कर लेना, तो आपकी जो आई जाएगी वो नेट एनुअल वैल्यू आ जाएगी। नेट एनुअल वैल्यू आपकी हाउस प्रॉपर्टी हेड की इनकम बनेगी और ये टैक्सेबल हो जाएगी। अब ग्रॉस एनुअल वैल्यू कैसे निकलेगी, तो दो केसेस हैं। सबसे पहले सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी के केस में और एलओपी यानी कि let out property या फिर deemed to let out property, इन दोनों केस में कैसे निकलेगी। तो, तो एनुअल वैल्यू जो आपकी सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी की होगी ना वो हमेशा नील रहेगी, क्योंकि उसमें तो आप रह रहे हो, वहाँ से आपको कोई रेंट की इनकम नहीं हो रही है, आप खुद ही रह रहे हो उसमें, तो वहाँ से जो आपकी जी ए वी आएगी ना वो हमेशा नील आएगी। जी ए वी बोल लो या फिर एन ए वी भी नील आएगी, क्योंकि प्रॉपर्टी टैक्स उसमें से माइनस नहीं करेंगे तो एन ए वी जो होगी ना उसकी सीधा नील आएगी। लेकिन अगर आपने कोई प्रॉपर्टी को let out किया हुआ है, मतलब किराए पे दिया हुआ है, या फिर आपने डीम्ड let out है वो प्रॉपर्टी आपकी, डीम्ड let out को भी हम आगे देखेंगे सेक्शन के अंदर कि कौन सी प्रॉपर्टी डीम्ड let out मानी जाएगी। तो let out करी हुई है तो आपने वहाँ से आपको कोई ना कोई रेंट आ रहा होगा, रेंट की इनकम आ रही होगी। सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी का मतलब क्या है, जो सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी होती है ना वो यूज़ होती है किस पर्पज़ के लिए, एसएससी के रेसिडेंस के लिए। या तो एसएससी वहाँ पे रह रहा है या फिर वो वेकेंट पड़ी है, अनऑक्यूपाइड पड़ी है ड्यू टू बिजनेस और प्रोफेशन और engagement due to any other place. आप, आपकी प्रॉपर्टी खाली पड़ी हुई है, आप उस प्रॉपर्टी पर रह नहीं पा रहे किस वजह से, या तो आपका बिजनेस और बिजनेस प्रोफेशन या फिर आपकी जो एम्प्लॉयमेंट है वो किसी और प्लेस में है। एग्जाम्पल लेते हैं, इसका एग्जाम्पल ऐसे लेते हैं, मिस्टर राज, मिस्टर राज एक सीए और ना मिस्टर राज सीए है, ये दिल्ली में रहते थे पहले, दिल्ली में फैमिली के साथ रहते थे। मिस्टर राज ने एक बार यूपीएससी का एग्ज़ाम दिया, यूपीएससी, यूपीएससी का एग्ज़ाम दिया और इनकी ना गवर्नमेंट जॉब लग गई बेंगलोर में। मिस्टर राज सीए थे और वो अपने दिल्ली में अपने घर में रहते थे, उनकी एक प्रॉपर्टी थी जहाँ पे वो रहते थे, उनका एक घर था और उनकी फैमिली दिल्ली में ही रहते थे वो अपनी फैमिली के साथ। लेकिन उन्होंने एग्ज़ाम दिया यूपीएससी का और उनकी जॉब लग गई बेंगलोर में। अब बेंगलोर में उन्होंने एक प्रॉपर्टी रेंट पर ली हुई है, रेंट पे घर लिया हुआ है और पूरी फैमिली उनकी कहाँ पर रहती है, बेंगलोर में रेंट पर रहती है। और ये वाला घर जो उनका दिल्ली वाला घर था ना वो खाली पड़ा हुआ है, तो इसको हम, इसको भी सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी मानेंगे। तो सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी का मतलब क्या था, जो भी आपने अगर रेसिडेंस के लिए यूज़ करी हुई है तो वो सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है, लेकिन या तो वो प्रॉपर्टी खाली पड़ी है, अनऑक्यूपाइड पड़ी हुई है किस कारण से, या तो आपकी बिजनेस या प्रोफेशन या फिर आपका एम्प्लॉयमेंट जो है ना किसी और प्लेस पर है और आपका घर किसी और प्लेस पर है, तो आप उसको मजबूरी में रह नहीं पा रहे वहाँ पर, तो आप इस मजबूरी की वजह से वहाँ पर रह नहीं पा रहे, तो भी वो आपकी सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी मानी जाएगी।
अब इनकम टैक्स के अंदर ना आप मैक्सिमम दो प्रॉपर्टीज़ को सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी ट्रीट कर सकते हो। अगर दो से ज़्यादा आपकी सेल्फ ऑक्यूपाइड, मान लो एक एक बंदा है, एक बंदा राहुल है, राहुल के पास पाँच घर है, house one, house two, house three, house four, house five. जो उसका पहला घर है वो दिल्ली में है, दूसरा घर पंजाब में है, तीसरा घर उसका चेन्नई में है, चौथा घर उसका उत्तराखंड में है और पांचवा घर उसका आसाम में है। अब जब इनकम टैक्स में जब उसको अपनी रिटर्न भरनी थी ना, तो राहुल बोला, राहुल अपने सीए के पास गया, उसने बताया कि मेरे पास इतनी सारी प्रॉपर्टीज़ हैं। तो उसके सीए ने उसको बोला कि आपको इनमें से इन प्रॉपर्टी से रेंट आता है क्या? तो उसने बोला नहीं, मेरे को रेंट की कोई इनकम नहीं आती, ये सारे प्रॉपर्टीज़ मेरी, मैं दिल्ली में भी रहता हूँ, दो महीने में दिल्ली में रहता हूँ, तीन महीने में पंजाब में रहता हूँ और चार महीने आके मैं चेन्नई में रहता हूँ। ऐसे मैं इन दो प्रॉपर्टी में पूरे साल, मतलब मैं इन पाँचों प्रॉपर्टीज़ के अंदर खुद ही रहता हूँ, मेरे को कोई रेंट की इनकम नहीं आती इससे। तो राहुल को उसके सीए ने क्या समझाया कि सर आप ना मैक्सिमम दो हाउस प्रॉपर्टीज़ को सेल्फ ऑक्यूपाइड मान सकते हो, दो से ज़्यादा अगर आपकी सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है तो आपको बाकी की जो आप चूज़ कर लो कि आपको कौन सी दो प्रॉपर्टीज़ हैं जो आपको सेल्फ ऑक्यूपाइड मान रही हैं, बाकी जो आपकी दो प्रॉपर्टी, बाकी जो आपकी रिमेनिंग प्रॉपर्टी होंगी ना उनको हम डीम्ड let out मान लेते हैं income tax act, deemed let out properties बन जाएगी और उन पर आपको नोशनल रेंट की इनकम दिखानी होगी और उस पर आपको टैक्स पे करना होगा। ठीक है, तो यहाँ पे बोला maximum two properties can be self occupied, if more than two properties are self occupied assessee has to choose two property as a self occupied and other property shall be deemed to be let out property. तो इस केस में राहुल को चूज करना पड़ेंगे दो हाउस जहाँ को, जिन दो हाउस को वो सेल्फ ऑक्यूपाइड डिक्लेयर कर सकता है और बाकी के जो उसके तीन घर बच गए उसको उसको डीम्ड let out मानकर उस पर इनकम निकालनी पड़ेगी, उसको टैक्सेबल करना पड़ेगा हाउस प्रॉपर्टी हेड में। ऐसा नहीं है कि वो बोलते हैं कि मैं पाँचों के पाँचों घरों में रहता हूँ, मेरी तो कोई हाउस प्रॉपर्टी की इनकम नहीं है, चाहे एक्चुअल में वो कितना भी रेंट कमा रहा है उससे। तो अभी तक हमने हाउस प्रॉपर्टी जो आपकी सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी आएगी उसकी जो आपको एनुअल वैल्यू लेनी है, मतलब एनुअल वैल्यू मतलब जो वैल्यू आपकी टैक्स होगी वो निल लेनी है, मतलब कोई भी अमाउंट आपका टैक्स नहीं होने वाला। और हमने सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी का मतलब देखा, जहाँ पर आप रहते हो, जिस घर में आप रहते हो वो आपके लिए सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है। दूसरा, अगर कोई प्रॉपर्टी आपकी इस वजह से खाली पड़ी हुई है, आपका कोई घर इस वजह से खाली पड़ा हुआ है कि आपकी, आपका बिजनेस या फिर आपका प्रोफेशन या आपकी इंप्लॉयमेंट ना किसी और दूसरे स्टेट में है और आपकी जो अपना घर था वो किसी और दूसरे स्टेट में है, तो आपने जॉब के चलते या प्रोफेशन के चलते उस स्टेट को छोड़ के आप दूसरे स्टेट में आ गए और वहाँ पे आपने रेंट पे कोई घर लिया, आप उस घर में रह रहे हो, दूसरा वाला घर आपका खाली पड़ा हुआ है, तो वो भी सेल्फ ऑक्यूपाइड मान लिया जाएगा। लेकिन सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी ऐसा नहीं है कि आपके पास दस घर है तो आप बोल दो कि मेरे दसों घर सेल्फ ऑक्यूपाइड है, क्योंकि दस घर अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड ऑक्यूपाइड डिक्लेयर कर देते हो तो उनके एनुअल वैल्यू क्या होगी, नील हो जाएगी और कोई भी टैक्स आपको नहीं देना होगा। तो इसलिए यहाँ पे मैक्सिमम दो प्रॉपर्टीज़ को आप सेल्फ ऑक्यूपाइड बता सकते हो, बाकी की आपकी मान ली जाएगी कि आपने उसको रेंट पे दे रखी है, चाहे आपने रेंट पर नहीं भी दे रखी तो भी हम मान लेंगे कि आपने रेंट पे दे रखी है वो प्रॉपर्टीज। तो उस केसेस में आप ग्रोस एनुअल वैल्यू कैसे निकलेंगे?
तो आपको कंपेयर करना है सबसे पहले आपको एक्चुअल में कितना रेंट मिला और एक्सपेक्टेड रेंट क्या है। एक्चुअल रेंट और एक्सपेक्टेड रेंट, इन दोनों से जो भी हायर होगा ना वो आपकी ग्रॉस एनुअल वैल्यू होगी जो आपकी टैक्सेबल होगी। मतलब ग्रॉस एनुअल वैल्यू आ गई, ये आ जाएगी आपके पास। इसमें से आपको प्रॉपर्टी टैक्स माइनस करनी पड़ेंगी अगर ओनर ने पे किया है तो। ये आपकी एनएवी आ जाएगी जो हाउस प्रॉपर्टी की इनकम बनेगी। तो एक्सपेक्टेड रेंट का मतलब क्या है? एक्चुअल रेंट का मतलब तो वो है जैसे कि आपको जो एक्चुअल में रिसीव हुआ है रेंट। मान लो एक्चुअली आपको कुछ डीम्ड let out के केस में मान लो आपने कोई भी प्रॉपर्टी रेंट पर नहीं दे रखी थी, लेकिन आपके पास एक से दो से ज़्यादा प्रॉपर्टी थी, तो एक प्रॉपर्टी आपकी let out मानी जाएगी। मान लो आपका रेंट जीरो था लेकिन एक्सपेक्टेड रेंट आपका वन लाख आता है तो वन लाख टैक्सेबल हो जाएगा आपका, इसलिए यहाँ पर हायर बोला गया है। एक्सपेक्टेड रेंट का मतलब समझो आप, fair rent, fair value, fair value कह लो या फेयर रेंट बोल लो। फेयर रेंट आपकी प्रॉपर्टी का क्या है, म्यूनसिपल वैल्यू क्या है आपकी, इन दोनों में से जो हायर होगा ना उसको आपको कंपेयर करना है। इन दोनों में से जो आपका हायर आता है उस वैल्यू को आपको कंपेयर करना है, वैल्यू इन वन और स्टैंडर्ड रेंट। स्टैंडर्ड रेंट से आपको कंपेयर करना है फेयर वैल्यू और म्यूनसिपल वैल्यू में से जो भी हायर है उससे। फिर आपको उस कंपेयर करके लो लोअर लेना है स्टैंडर्ड रेंट और वैल्यू जो आपकी यहाँ से आती है value in one, value in one मतलब इस, इस वाली वैल्यू, इस वाले फॉर्मूले से जो वैल्यू आती है उसको कंपेयर करना है आपको स्टैंडर्ड रेंट से, और इन दोनों का लोअर लेना है। तो फेयर, फेयर, फेयर वैल्यू या फेयर रेंट का मतलब क्या होता है, जो आपका रेंट है ना सिमिलर प्रॉपर्टी का of same condition, rent of similar property of same condition in same area, आपके एरिया में जो सिमिलर प्रॉपर्टी है सेम कंडीशन की उसका क्या रेंट है, तो वही उसका फेयर रेंट, फेयर वैल्यू हो जाएगी या फेयर रेंट हो जाएगा। अब म्यूनसिपल वैल्यू क्या होती है, म्यूनसिपल वैल्यू का मतलब है value determined by municipal authority या फिर local authority for levying property tax. जब आप प्रॉपर्टी टैक्स पे करते हो तो म्यूनसिपैलिटी एक वैल्यू निकालती है आपके घर की एनुअल वैल्यू, और उस पर वो प्रॉपर्टी टैक्स चार्ज करती है, तो उस पर प्रॉपर्टी टैक्स चार्ज करता है। तो वो जो वैल्यू डिटरमाइन करती है ना एम, एम सी डी वगैरह जो भी है, या म्यूनसिपैलिटी, म्यूनसिपैलिटी जो वैल्यू डिटरमाइन करती है वो म्यूनसिपल वैल्यू होती है। और स्टैंडर्ड रेंट जो होता है वो आपका हर स्टेट में रेंट कंट्रोल एक्ट होता है, तो वहाँ पर जो रेंट फिक्स किया गया है ना, मैक्सिमम रेंट जो रहता है, मैक्सिमम एक पर्सन दूसरे पर्सन से कितना रेंट चार्ज कर सकता है, वो एक स्टैंडर्ड रेंट है जो फिक्स किया जाता है रेंट कंट्रोल एक्ट के द्वारा। तो तीन टर्म्स हमने पढ़े। फेयर, फेयर रेंट का मतलब है सिमिलर प्रॉपर्टी का जो रेंट होता है आपके एरिया में, आपके नियर बाय में कोई सिमिलर प्रॉपर्टी है उसका रेंट क्या है, वही आपकी फेयर रेंट हो जाएगा। अगर आपकी टाइप, आपकी कंडीशन की, आपके जैसा कोई दूसरा घर है आपके एरिया में, उस, उस घर का क्या रेंट है, अगर वो प्रॉपर्टी रेंट पे है तो उस घर का क्या रेंट है, तो वो आपके लिए फेयर रेंट बन जाएगा। म्यूनसिपल वैल्यू, जब आपने प्रॉपर्टी टैक्स पे किया होगा अपने एरिया में, तो उसमें म्यूनसिपलिटी ने एक म्यूनसिपल वैल्यू निकाली होगी जिसपे प्रॉपर्टी टैक्स चार्ज होता है, तो वो वैल्यू और फेयर रेंट को आपको कंपेयर करना है। दोनों में से जो भी हायर आता है ना उसको आपको स्टैंडर्ड रेंट से कंपेयर करना है। स्टैंडर्ड रेंट से कंपेयर करके दोनों में से स्टैंडर्ड रेंट और ऊपर जो वैल्यू आई उनमें से जो भी लो आता है वो आपकी एक्सपेक्टेड वैल्यू बन जाएगी। एक्सपेक्टेड स्टैंडर्ड रेंट का मतलब है कि maximum rent fix by rent control act, तो ये आपकी एक्सपेक्टेड वैल्यू आ जाएगी। एक्सपेक्टेड वैल्यू को आप एक्चुअल रेंट से कंपेयर कर लो, दोनों में से जो भी ज़्यादा है वो आपकी ग्रॉस एनुअल वैल्यू बन जाएगी।
But where rent is less than the expected rent due to the vacancy. Suppose करो आपका एक्सपेक्टेड रेंट जो आता है ना एक लाख आता है ये अस्सी हज़ार आता है, तो यहाँ पर जो अस्सी हज़ार ही आता है ना, दो ये मान लो कि यहाँ पे आपकी दो महीने ना प्रॉपर्टी खाली पड़ी हुई थी, आपकी प्रॉपर्टी में कोई रह नहीं रहा था, दस महीने का किराया आपके पास आया मतलब, और आपका जो एक्सपेक्टेड रेंट आ रहा है वो तो बारह महीने का आ रहा है, तो इन दोनों में से जो लोअर आएगा ना, अगर वो इस वजह से कि आपकी प्रॉपर्टी वेकेंट थी तो उस केस में आपको एक्चुअल वाला लेना है, लोअर वाला नहीं लेना। तो अभी तक हमने सेक्शन 22 और 23 पढ़ा। 22 में हमने पढ़ा कि एनुअल वैल्यू जो होगी आपकी प्रॉपर्टी की वो टैक्सेबल होगी हाउस प्रॉपर्टी हेड में। प्रॉपर्टी का मतलब देखा बिल्डिंग और land appertaining thereto. Property का मतलब वेकेंट लैंड नहीं होगा। अगर कोई आपके पास खाली ज़मीन है या फिर सिर्फ ओनली लैंड है तो वो आपकी प्रॉपर्टी नहीं है, इसलिए वो जो होगी उससे जो इनकम होगी वो अदर सोर्स में टैक्सेबल होगी, हाउस प्रॉपर्टी में टैक्सेबल नहीं होगी। अगर किसी प्रॉपर्टी को आप बिजनेस या प्रोफेशन या फिर बिजनेस प्रोफेशन में यूज़ करते हो तो वो टैक्सेबल नहीं होगी इस साइड में। फिर सेक्शन 23 देखा हमने कि एनुअल वैल्यू या फिर नेट एनुअल वैल्यू हम कैसे निकालेंगे जो हमारी टैक्सेबल होगी। तो एनुअल वैल्यू निकालने का फॉर्मूला था कि gross annual value minus property tax actually paid by owner. अगर ओनर ने कोई एक्चुअल में पे किया है प्रॉपर्टी टैक्स तो आप उसको माइनस कर लो। तो दो प्रॉपर्टी होती है, हमने देखा तीन प्रॉपर्टी को हम, मतलब दो तरह की प्रॉपर्टी है, एक तो आपकी भाड़े वाली प्रॉपर्टी और एक ऐसी प्रॉपर्टी जिसमें आप रह रहे हो, यानी कि self occupied property. Self occupied property के केस में जो आपकी एनुअल वैल्यू रहती है हमेशा नील रहती है, और लेट आउट प्रॉपर्टी के केस में या फिर डीम्ड लेट आउट प्रॉपर्टी के केस में आपको कंपेयर करना होता है एक्सपेक्टेड रेंट को एक्चुअल रेंट से, दोनों में से जो भी हायर होता है वो आपकी एनुअल वैल्यू मानी जाती है। अब एक्सपेक्टेड रेंट का मतलब क्या है? एक्सपेक्टेड रेंट का मतलब है फेयर वैल्यू और म्यूनिसिपल वैल्यू में से जो भी हायर है उसको आपको कंपेयर करना है स्टैंडर्ड रेंट से, और उन दोनों में से जो भी लोअर आएगा वो आपका एक्सपेक्टेड वैल्यू बन जाएगी। तो यहाँ तक हमने देख लिया। अब सेक्शन 24 पढ़ते हैं। एक बार 24 से पढ़ ले, मैं आपको एक कैसे कंप्यूट करते हैं हम वो पढ़ाना चाहूँगा, या हाउस प्रॉपर्टी हेड में इनकम कैसे कंप्यूट होती है। तो फॉर्मेट है कि इसका कैलकुलेशन का। अब पहले आपकी दो तरह की प्रॉपर्टी हो सकती है, एक तो self occupied property, let out property या फिर डीम्ड लेट आउट प्रॉपर्टी। तो सबसे पहले जी ए वी आप निकाल लोगे सेक्शन 23 के हिसाब से, मैंने बताया था आपको कैसे निकलेगी। वो वैल्यू निकालने के बाद आपको, और इसमें तो नील रहेगी इसलिए यहाँ पे नील रहेगा, और इस वाले केस में आप निकाल लोगे वो standard rent, sorry fair rent और म्यूनसिपल वैल्यू को कंपेयर करके स्टैंडर्ड रेंट से, और फिर उसको एक्चुअल रेंट से कंपेयर करके दोनों में जो भी आया रहेगा वो यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद अगर कोई प्रॉपर्टी टैक्स एक्चुअल में पे किया है ओनर ने तो वो यहाँ से माइनस हो जाएगा, यहाँ से माइनस नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे तो जो एनुअल वैल्यू है ना उसको नील लेना है आपको। तो ये एनुअल वैल्यू क्या होगी, यहाँ पे नील आ जाएगी, यहाँ पे इन दोनों का माइनस करके यहाँ पे जो वैल्यू आएगी वो आ जाएगी। उसके बाद ना आपको इस इनकम में से कुछ खर्चे अलाउ किए जाते हैं। मान लो आपने आपसे लेट आउट प्रॉपर्टी है, आपने लेट आउट कर रखी है कोई प्रॉपर्टी एक लाख रुपये पर मंथ के हिसाब से, तो बारह महीने का आपकी बारह लाख की इनकम आती है हाउस प्रॉपर्टी हेड में। तो गवर्नमेंट बोलिए बारह लाख पे आप टैक्स पे कर दो, लेकिन आप, आप बोलते हो इस इस इनकम को कमाने के लिए मैंने कुछ खर्चे भी किए थे, इस इनकम को कमाने के लिए मैंने कुछ खर्चे भी किए थे। क्या खर्चे किए थे? मैंने प्रॉपर्टी पे मान लो वाइट वॉश करवाया, कुछ रिपेयर मेंटेनेंस करवाए, रिनोवेशन करवाया कुछ, या फिर कोई इंश्योरेंस करवाया मैंने अपनी प्रॉपर्टी का, तो ये सारे खर्चे आपको अलाउ होने चाहिए या नहीं होने चाहिए? तो आपने बोला कि ये सारे खर्चे अलाउ करो मेरे को, तो गवर्नमेंट ने क्या बोला, ये सारे खर्चे आप, इन सारे खर्चों के लिए आप जो आपके छोटे मोटे खर्चे होते हैं बिजली का, पानी का, और या फिर आपके रिपेयर मेंटेनेंस के, इंश्योरेंस के, उसके लिए ना आप सीधा थर्टी परसेंट का डिडक्शन ले लो अपनी एन से। जो आपकी एन आएगी ना, नेट एनुअल वैल्यू, उसमें से आप थर्टी परसेंट का डिडक्शन ले लो यहाँ से। यहाँ से तो नहीं मिलेगा आपको, क्योंकि यहाँ पे आप खुद ही रह रहे हो, इसकी कोई एनुअल वैल्यू भी नहीं है, तो इसका थर्टी परसेंट, इसका अगर थर्टी परसेंट करोगे तो जीरो आएगा, इसलिए इसमें कोई डिडक्शन नहीं मिलेगा आपको। यहाँ पे लेकिन मिल जाएगा। जो लेट आउट वाली प्रॉपर्टी है, यहाँ पे आपकी कोई इनकम टैक्सेबल ही नहीं हो रही है, यहाँ पे आपकी इनकम ये वाली टैक्सेबल हो रही है, तो आपको इस इनकम से खर्चे का डिडक्शन मिल जाएगा इस। और या फिर आपने दूसरा क्या खर्चा किया हो सकता है, आपने ना जो प्रॉपर्टी बनाई थी रेंट पे देने के लिए या खुद रहने के लिए, वो आपने लोन लेके बनाई थी, आपने होम लोन लिया था, तब जाके आपने उस प्रॉपर्टी का कंस्ट्रक्शन किया या फिर आपने उसको एक्वायर किया था, तो उसका उस पर जो इंटरेस्ट पे करोगे ना वो भी आपको सेक्शन ट्वेंटी फोर अलाउड कर देगा, तो वो आप दोनों जगह से माइनस कर सकते हो, यहाँ से भी यहाँ से भी। तो इसका मतलब क्या है, सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी के केस में ना आपका हमेशा लॉस आएगा, अगर लॉस ही आएगा, आपकी कभी भी इनकम नहीं आ सकती है हाउस प्रॉपर्टी से। लेकिन जो आपका लेट आउट वाली प्रॉपर्टी ना उसमें आपकी लॉस भी आ सकता है और इनकम भी आ सकती है, क्योंकि यहाँ से इंटरेस्ट का एक्सपेंस भी माइनस होगा। यहाँ पे तो आपकी इनकम जीरो है, लेकिन एक्सपेंस हम अलाउ कर रहे हैं आपको इंटरेस्ट का, तो यहाँ पे आपका लॉस आ जाएगा। इस लॉस को आप अदर हेड की इनकम से सेट ऑफ कर सकते हो अपनी। तो ये फॉर्मेट रहेगा, आपको दो खर्चे अलाउड करेगी सरकार। सेक्शन ट्वेंटी फोर ने बोला कि हम आपको दो खर्चे माइनस करने देंगे, पहला थर्टी परसेंट सीधा माइनस कर लो अपने रिपेयर मेंटेनेंस जो भी आपके छोटे मोटे खर्चे उसके लिए। उसके बाद अगर आपने कोई इंटरेस्ट का इंटरेस्ट एक्सपेंस पे किया है, आपने कोई लोन पे इंटरेस्ट पे किया है जो आपने इस इनकम को कमाने के लिए लोन लिया था, तो वो भी माइनस कर लो। फिर जो आपकी जो इनकम आएगी ना वो Income from House Property आ जाएगी। तो अभी सेक्शन ट्वेंटी फोर हम पढ़ते हैं, सेक्शन ट्वेंटी फोर पढ़ते हैं कि ये इंटरेस्ट का एक्सपेंस आपको कैसे अलाउ होगा, कितना अलाउड होगा और किसको किस कंडीशन पे अलाउड रहेगा। Section twenty four expense allowed from annual value. Expense कौन कौन से अलाउड रहेंगे, तो मतलब डिडक्शंस, इनको हम बोल सकते हैं डिडक्शन आप कौन कौन से ले सकते हो। सेक्शन ट्वेंटी फोर ने बोला थर्टी परसेंट तो सीधा आप अपनी एन का ले लो, यहाँ पे एन आएगा, ठीक है, ये गलती से जी ए बी लिखा हुआ है, यहाँ पे एन आएगा, इसको काट के एन कर लेना। थर्टी परसेंट आप सीधा अपनी एन का ले लो जो आपकी नेट एनुअल वैल्यू आई। उसके बाद पहला खर्चा तो हम आपको ये अलाउड कर देंगे, दूसरा खर्चा इंटरेस्ट का अलाउ हो जाएगा आपको अगर आपने कोई होम लोन लिया था किस लिए, सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी के लिए ले लिए, या तो आपने home loan self occupied property के लिए लिया या फिर लेट आउट प्रॉपर्टी के लिए लिया, जो ऐसी प्रॉपर्टी जो आपने रेंट पर दे रखी है। तो कितना कितना डिडक्शन मिलेगा, किस किस लिमिट तक का मिलेगा। तो लेट आउट प्रॉपर्टी के केस में ना कोई भी लिमिट नहीं है, आपने जितना इंटरेस्ट पे किया सीधा उतना खर्चा आप क्लेम कर सकते हो। मतलब आपने दस लाख के इंटरेस्ट पे किया तो सीधा दस लाख का खर्चा आप क्लेम कर लो। लेकिन सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी के केस में यहाँ पे लिमिट है, दो लाख की लिमिट है और तीस लाख की लिमिट है, ठीक है।
तो दो लाख की लिमिट आपको इस केस में देखने को मिलेगी, तीस हज़ार की लिमिट आप मैक्सिमम तीस हज़ार का सेल्फ ऑक्यूपाइड की भी इनकम ही नहीं होती आपकी सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी में, लॉस आता है। तो लॉस मैक्सिमम या तो आपको दो लाख का अलाउड करेगी गवर्नमेंट या फिर तीस हज़ार का। तो दो लाख वाला लॉस कब अलाउड होगा? तो उसके लिए कंडीशन है, जो आपने होम लोन लिया था ना, वो आपने ऑन और आफ्टर वन फोर नाइन्टी नाइन लेना चाहिए। वो आपने एक अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे या उसके बाद लिया था, क्या करने के लिए, कंस्ट्रक्शन करने के लिए या फिर प्रॉपर्टी का एक्विजिशन करने के लिए। और जो आपका कंस्ट्रक्शन था ना वो फाइव ईयर के अंदर कंप्लीट हो गया था उस ईयर से जिस ईयर में आपने लोन लिया था उस ईयर के एंड से। And construction is completed within five year from the end of financial year in which loan was taken. जिस साल में आपने लोन लिया उसके एंड, उस साल के एंड से पाँच साल के अंदर आपकी जो कंस्ट्रक्शन है वो कंप्लीट हो जाना चाहिए। तो ये दो कंडीशन अगर सेटिस्फाई होती हैं तो आपको दो लाख का डिडक्शन मिल जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा दूसरा कोई भी केस है तो वहाँ पर तीस लाख का, तीस हज़ार का डिडक्शन मिलेगा। आपने मान लो लोन लिया था एनी टाइम, चाहे तो आपने एक चार उन्नीस सौ निन्यानवे के बाद लिया या पहले लिया, किसने लिया आपने कंस्ट्रक्शन और एक्विजिशन के अलावा किसी भी कारण से लिया, तो वहाँ पर आपको मैक्सिमम तीस हज़ार का डिडक्शन मिलेगा। या तो रिपेयर के लिए लिया आपने, आपने अपने घर के रिपेयर के लिए लोन लिया, रिनोवेशन करने के लिए लिया या फिर रिकन्स्ट्रक्शन करने के लिए लिया, तो वहाँ पे आपको तीस हज़ार का हम डिडक्शन दे देंगे, इंक्लूडिंग, चलो इसको बाद में देखते हैं, ये वाला पॉइंट अभी देखते हैं हम। अगर सपोज करो आपने लोन लिया था घर को कंस्ट्रक्शन और एक्विजिशन एक्वायर करने के लिए, कब लिया था, इस डेट से पहले लिया था, क्योंकि यहाँ पे लिखा है बाद में लेना चाहिए आपको, तब आपको दो लाख का डिडक्शन मिलेगा। तो आपने इस डेट के पहले लिया था कंस्ट्रक्शन करने के लिए और एक्विजिशन करने के लिए, तो आपको कितनी लिमिट का डिडक्शन मिलेगा, दो लाख का डिडक्शन मिलेगा या तीस हज़ार का, तो आपको तीस हज़ार का डिडक्शन मिलेगा। अब यहाँ पे एक लाइन लिखिए, including pre construction period interest, ठीक है, including pre construction period interest. अब देखो प्री कंस्ट्रक्शन इंटरेस्ट क्या होता है, ऐसा इंटरेस्ट जो आपने किस पीरियड के लिए पे किया है, interest for a period prior to year in which property acquired और कंस्ट्रक्शन। आपने जिस ईयर में प्रॉपर्टी को खरीदा या फिर कंस्ट्रक्ट किया उस ईयर से पहले के ईयर्स, जिस अगर आपने लोन अगर पहले ले लिया था और आपने प्रॉपर्टी को बाद में खरीदा, या फिर सपोज करो आपने प्रॉपर्टी ले ली थी दो हज़ार, सॉरी आपने लोन ले लिया था दो हज़ार बीस में, लेकिन आपने प्रॉपर्टी खरीदी दो हज़ार चौबीस में, तो इससे पहले तक का जो भी इंटरेस्ट आपने पे किया है ना, इसको pre construction period pre pre construction interest बोला जाएगा और इसको ना आपको अलाउड कर दिया जाएगा एक फाइव इक्वल इंस्टॉलमेंट में। अगर आपने इस पीरियड से इस पीरियड तक एक लाख का इंटरेस्ट पे किया तो आपको हर ईयर में फाइव फाइव मतलब फाइव से डिवाइड करके ट्वेंटी के का आपको हर ईयर हर ईयर में क्या कर देंगे हम, डिडक्शन अलाउ कर देंगे, और ये ट्वेंटी के इस लिमिट में इंक्लूड रहेगा। जो आपका दो लाख और तीस हज़ार वाला डिडक्शन है ना, ये तभी मिलता है जब आप ओल्ड टैक्स रिजीम लेते हो। अगर आप ओल्ड टैक्स रिजीम नहीं लेते ना तो आपको ये वाला डिडक्शन नहीं मिलता। One one five B S C ले लेते हो, यानी कि न्यू टैक्स रिजीम, तो उस रिजीम के अंदर आपको ये दो लाख वाला बेनिफिट नहीं मिलता, यानी कि सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी के केस में कभी भी लॉस नहीं आता।
तो सेक्शन 24 खत्म होता है यहाँ पर। इसने बोला दो डिडक्शन दे देंगे हम आपको आपकी हाउस प्रॉपर्टी के इनकम से। पहला थर्टी परसेंट माइनस कर लो आपकी एनुअल वैल्यू का, ये एक स्टैंडर्ड डिडक्शन है आपके जो भी खर्चे हुए इस इनकम को कमाने के लिए उसके लिए। दूसरा, अगर आपने कोई इंटरेस्ट का एक्सपेंस किया था, आपने उस इनकम को कमाने के लिए आपने कोई इंटरेस्ट पे किया था किसी लोन पे, वो लोन या तो सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी के लिए लिया था आपने, तो सेल्फ ऑक्यूपाइड वाली प्रॉपर्टी के केस में क्या है, यहाँ पर लिमिट है, और let out वाली प्रॉपर्टी के केस में कोई लिमिट नहीं है। आपने जितना इंटरेस्ट पे की, जितना इंटरेस्ट पे किया उतना आप क्लेम कर लो। और दूसरा, लोन लेने के लिए ना यहाँ पर कोई स्पेसिफिक पर्सन नहीं है कि लोन आपको बैंक से लेना है या पीएफआई से लेना है या फिर किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से लेना है। लोन आप किसी से भी ले सकते हो, फैमिली पर्सन से भी ले सकते हो, यानी कि फ्रेंड फैमिली किसी से भी ले सकते हो, बैंक। तो सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी के केस में यहाँ पर दो लाख और तीस हज़ार की लिमिट है। तो दो लाख वाली लिमिट कब चेक करनी है आपको, अगर आपने लोन लिया था एक चार उन्नीस सौ निन्यानवे या उसके बाद। और दूसरी कंडीशन इसी में है कि वो लोन जो आपने जिस ईयर में लोन लिया था ना, उस ईयर के एंड से उस जब वो फाइनेंशियल ईयर खत्म हो, जिस ईयर में आपने लोन लिया उस ईयर के, उस फाइनेंशियल ईयर के एंड से आपको फाइव ईयर के अंदर कंस्ट्रक्शन या फिर एक्विजिशन कंप्लीट करना है, तभी आप दो लाख का बेनिफिट ले पाओगे। अदरवाइज आपको हर केस में तीस हज़ार का बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। और ये डिडक्शन आपको तभी मिलता है सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी के केस में, इंटरेस्ट का डिडक्शन तभी मिलेगा जब आपने ओल्ड टैक्स रिजीम को चूज़ किया है। अगर आपने न्यू टैक्स रिजीम ऑप्ट कर रखा है तो आपको ये सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी के केस में इंटरेस्ट का बेनिफिट नहीं मिलेगा। सेक्शन 25 की बात करते हैं। सेक्शन 25 की बात करते हैं, expense not allowed from annual value. कौन से ऐसे एक्सपेंस है जो हम आपको अलाउड नहीं करेंगे, मतलब लेस नहीं करने देंगे। ऊपर हमने पढ़ा था कि इंटरेस्ट का जो खर्चा है वो आपको अलाउड देगा, लेकिन कोई ऐसा इंटरेस्ट है जो पेबल है आउटसाइड इंडिया, यानी कि आपने किसी बाहर के पर्सन से लोन लिया और आपको आप, आप उसको इंटरेस्ट पे कर रहे हो। मान लो आपने बिल गेट्स से लोन लिया, मुकेश भाई ने, हाँ मुकेश भाई का एग्जाम्पल लेते हैं ना, मुकेश भाई ने सौ करोड़ का लोन लिया बिल गेट्स से और उस पर बीस करोड़ की इंटरेस्ट पे कर दिया। तो मुकेश भाई बोल रहे हैं मेरे हाउस प्रॉपर्टी की जो इनकम है ना उसमें से मेरे को बीस करोड़ माइनस करने दो। तो ये माइनस तभी कर पाएंगे मुकेश भाई अगर उन्होंने बिल गेट का टीडीएस डिडक्ट कर लिया हो या बिल गेट ने इस इनकम पर टैक्स पे कर दिया हो। तो इंटरेस्ट अगर किसी नॉन रेसिडेंट को पेमेंट करनी है आपको, जो आपने लोन लोन लिया था ना वो किसी आउटसाइड इंडिया के पर्सन से लिया था, तो उस इंटरेस्ट को आप तभी क्लेम कर पाओगे जब उसने टैक्स पे कर दिया हो उस पर या फिर आपने उस पर टैक्स डिडक्ट कर लिया हो। तो सेक्शन 22 ने बोला एनुअल वैल्यू पर टैक्स लगेगा, और सेक्शन 23 ने बताया कि एनुअल वैल्यू कैसे निकलेगी। अब सेक्शन 25, 24 ने बोला कि इस एनुअल वैल्यू में से हम क्या क्या आपको डिडक्शन दे देंगे। सेक्शन 25 ने बोला कि डिडक्ट कौन से एक्सपेंस का डिडक्शन नहीं मिलेगा। अब सेक्शन 25A, section 25A पर आ जाओ, टैक्सेबिलिटी ऑफ अनरियलाइज और अन एरियर रेंट, अनरियलाइज रेंट और एरियर रेंट। तो अनरियलाइज और एरियर रेंट का मतलब है आपने किसी को प्रॉपर्टी भाड़े पर दी, आपने अपनी प्रॉपर्टी किसी को रेंट पर दे दी और वो बंदा ना मान लो सात महीने रहा उसमें, सात महीने रह के आठवें महीने, सातवें महीने का उसने रेंट आपको दिया नहीं, रेंट नहीं पे किया, उसने आपको रिक्वेस्ट करी कि मैं ना आपको तीन महीने का रेंट ना आगे एक साथ दे दूंगा, तो आप भी एग्री कर गए, आप भोले वाले थे, आप एग्री कर गए, आपको पता नहीं था। उसके बाद वो बंदा एक दिन अपने गाँव गया और आया ही नहीं, लौट कर नहीं आया वहाँ से, अपना सारा सामान रात में लेके भाग गया और आया ही नहीं, ठीक है। तो इस केस में जो आपका रेंट था ना वो एरियर रह गया, जो एरियर रेंट है मतलब जो आपको अभी रिसीव नहीं हुआ या अनरियलाइज रह गया, तो उसकी टैक्सेबिलिटी क्या है, वो अभी टैक्स कर दें आपके हैंड्स में, यानी कि मान लो जिस ईयर का वो रेंट रेंट की इनकम होनी थी, फाइनेंशियल ईयर तेईस चौबीस की होनी थी, तो तेईस चौबीस में टैक्सेबल कर दें, क्योंकि आपको तो रिसीव ही नहीं हुआ अभी, वो बंदा और लेके भाग गया आपके रेंट जो आपका किराया था वो लेके और भाग गया, और सरकार बोल रही है मेरे को टैक्स दे दो उस पर, तो क्या आप टैक्स देने को राजी हो गए? नहीं ना। तो इसलिए इसकी टैक्सेबिलिटी क्या रहनी चाहिए, इसकी टैक्सेबिलिटी कब रहेगी, जब ये आपको रिसीव हो जाएगा ना उस ईयर में हमको टैक्स दे देना। सरकार बोलती है कि अभी तो आपको रिसीव नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, अभी हम आपसे टैक्स नहीं ले लेंगे, लेकिन जब भी आपको ये रिसीव हो जाएगा ना आप हमको टैक्स दे देना। लेकिन यहाँ भी आपको थर्टी परसेंट का डिडक्शन मिल जाएगा, क्योंकि एरियर रेंट है, जब भी रिसीव होगा तो थर्टी परसेंट का जो twenty four twenty four section में जो हमें डिडक्शन मिला था थर्टी परसेंट, वो यहाँ भी मिलेगा, वो सेम डिडक्शन आप यहाँ भी ले लेना, कोई नहीं। और ये टैक्सेबल अगर मान लो सपोज करो कि आपका जो घर था आपने जो किराए पे दिया था, अब आपने उसको सेल कर दिया, जो आपका घर था वो आपने किराए पे दिया था, इस बंदे को आपका किराया बिना दिए भाग गया, तीन महीने का आपका किराया बिना दिए भाग गया, और उसके बीच में आपने वो रेंट बेच, वो सॉरी वो हाउस बेच दिया, वो हाउस प्रॉपर्टी आपने सेल कर दी। अब उसके ना तीन चार साल बाद वो बंदा आपको फिर से मिला, मान लो चार चार साल बाद वो बंदा फिर से आपको मिला, इस बार उसने आपको आपका रेंट का पैसा दे दिया, आपने वो घर बेच दिया, लेकिन वो जो पर्सन था ना वो बाद में आके आपको रेंट का पैसा दे गया, मान लो उसने तीस हज़ार रुपये आपको दे दिए आपके घर के रेंट के, तो अब ये तीस हज़ार पे ना अभी भी टैक्स लगेगा। आप बोलोगे मेरे पास तो हाउस प्रॉपर्टी नहीं है फिर भी क्या टैक्स लगेगा? हाँ बिल्कुल लगेगा। टैक्सेबल जो आपका अनरियलाइज रेंट है ना वो टैक्सेबल रहेगा, even if assessee is not owner of such property at in the year of receipt. आपने रिसीव किया उस टाइम पे आप ओनर थे या नहीं थे उससे मतलब नहीं है, वो तब भी टैक्सेबल हो जाएगा। फॉर्मेट हमने पढ़ ही लिया था। सेक्शन ट्वेंटी थ्री के हिसाब से आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले ग्रॉस एनुअल वैल्यू निकालनी पड़ेगी। सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी के केस में मैंने बताई दिया आपको नील रहेगी। Let out और डीम्ड let out property के केस में आपको एक्चुअल रेंट देखना है, सबसे पहले एक्चुअल रेंट और एक्सपेक्टेड रेंट, इन दोनों का जो भी हायर होगा ना वो आपको यहाँ पर लेना है। अब एक्सपेक्टेड रेंट कैसे निकलता है, fair rent plus municipal value, इन दोनों में से जो भी हायर होता है उसको आप कंपेयर करते हो स्टैंडर्ड रेंट से, और उसको कंपेयर करके स्टैंडर्ड रेंट या, या फिर ये कंपेयर वाली वैल्यू को, इनमें से जो भी लोअर रहता है ना ये आपका एक्सपेक्टेड रेंट बन जाता है। उसमें से अगर आपने कोई भी प्रॉपर्टी टैक्स पे किया है तो वो लेस कर लो आप, ये आपका आ गया net annual value. Self occupied property के केस में हमेशा नील रहेगी और इसके केस में ये माइनस करके यहाँ से आ जाएगी। उसके बाद आपको दो खर्चे के एक्सपेंस अलाउड रहेंगे, दो खर्चे अलाउड रहेंगे कौन कौन से, स्टैंडर्ड डिडक्शन ले लो आप थर्टी परसेंट का इस वैल्यू का, अगर ये यहाँ पे हंड्रेड है तो यहाँ पे आपको थर्टी परसेंट यानी कि थर्टी रुपीज़ आपको अलाउड रह जाएंगे, आपकी सत्तर रुपये की इनकम पर टैक्स लगेगा। अब एक्सपेंस इंटरेस्ट का भी अगर आपने कोई इंटरेस्ट एक्सपेंस किया है तो वो भी अलाउ हो जाएगा आपको। सिर्फ सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी के केस में आपको क्या करना है, दो लिमिट चेक करनी है, दो लाख वाली और तीस हज़ार वाली। और let out के केस में तो आप जितना मर्जी आपने पे किया है उतना ले लो इंटरेस्ट का खर्चा।
बस दो सेक्शन बचे हैं, उसके बाद आपका ये चैप्टर खत्म होने वाला है। बड़ा छोटा सा चैप्टर था, लेकिन इंपॉर्टेंट है आपके लिए और स्कोरिंग है। तो सेक्शन ट्वेंटी सिक्स पढ़ते हैं। अगर आपने जो प्रॉपर्टी है ना, सपोज करो आप हो और आपकी बीवी है, एक प्रॉपर्टी है, ठीक है, एक प्रॉपर्टी उसके ओनर जो है ना, दो बंदे हैं, आप एक तो ओनर वन हो गए और आपकी बीवी एक ओनर टू, तो उस प्रॉपर्टी में दो ओनर है। तो उसमें आपको कैसे उसका जो हाउस प्रॉपर्टी अगर उसको आपने रेंट पे दे रखा है, उसके बारह लाख रुपए रेंट ही आते हैं साल के, उसको आपको कैसे करना है, अगर आपकी बीवी थर्टी परसेंट की ओनर है या फिर आप फोर्टी सेवेंटी परसेंट के ओनर हो, तो आपको इसी रेशियो में इसको डिवाइड कर लेना है। और जो भी इनकम आती है, पहले आपको क्या करना है, ऐसे मान के चलना है कि आप दोनों नहीं हो, सिर्फ एक ही बंदा ओनर है। तो एक ही बंदे की ओनर, अगर एक ही बंदा ओनर होता तो इनकम क्या हाउस प्रॉपर्टी में इनकम आती, उसके बाद जो उनका प्रॉपर्टी में शेयर है ना, उस शेयर में उसको डिवाइड कर दो। ये let out वाले केस में आपका ऐसे हो जाएगा। कैलकुलेट करो, calculate as property is owned by only one person, then divide it in the share of each co owner. पहले आप ऐसे कैलकुलेट कर लो कि हाउस प्रॉपर्टी सिर्फ एक पर्सन ने होल्ड करी हुई है, उसके बाद आप उसके उनके जो ओनरशिप का रेशियो उसके अंदर डिवाइड कर दो। लेकिन अगर प्रॉपर्टी सेल्फ ऑक्यूपाइड है तो आपको क्या करना है, एनएवी तो आपकी नील रहेगी हर को ओनर के लिए, एनएवी आपकी हर को ओनर के लिए नील रहेगी, लेकिन इंटरेस्ट एक्सपेंस जो होगा ना वो हर को ओनर को अलाउड रहेगा। यानी दो लाख, अगर दो को, दो ओनर है तो दोनों को दो लाख या तीस हज़ार वाला डिडक्शन अलग अलग मिलेगा। सेक्शन ट्वेंटी सिक्स इतना सा था बस। सेक्शन ट्वेंटी सेवन और ये चैप्टर आपका खत्म। सेक्शन ट्वेंटी सेवन क्या है, डीम्ड ओनरशिप। ऊपर हम पढ़ रहे थे ना, ओनर होना चाहिए और कि एसएससी उस प्रॉपर्टी का ओनर होना चाहिए। अगर इस हेड में अगर इनकम टैक्सेबल करवानी है तो एसएससी प्रॉपर्टी का ओनर होना चाहिए। तो डीम्ड ओनर का मतलब क्या है, तो जनरली क्या होता है, जनरली ना आपकी इनकम हाउस प्रॉपर्टी में तभी टैक्सेबल होती है जब आप उसके लीगल ओनर हो, यानी कि आपके जो प्रॉपर्टी के पेपर्स हैं उसमें आपका नाम होना चाहिए, तब आप घर आपके नाम पर होना चाहिए, यानी कि आपके जो लीगल डॉक्यूमेंट्स हैं उसमें आपका नाम होना चाहिए, तभी प्रॉपर्टी टैक्सेबल होती है। लेकिन कुछ केसेस में क्या होता है, अगर आप उसके लीगल ओनर नहीं होना तब भी आपके हाथ में प्रॉपर्टी टैक्सेबल हो जाती है। अगर आप उसके लीगल ओनर भी नहीं होना तब भी आपके केस में प्रॉपर्टी आपके हैंड्स में टैक्सेबल हो जाती है, आपको डीम्ड ओनर मान लिया जाता है। किस केस में, जैसे पहला केस ये है transfer of property to spouse, आपने प्रॉपर्टी को ट्रांसफर कर दिया स्पाउस को या फिर अपने माइनर चाइल्ड को, except minor married daughter, without consideration और इनएडिक्वेट कंसिडरेशन। सपोज करो एक बंदा था मिस्टर चालू, मिस्टर चालू के पास ना एक घर था, इससे उसको रेंटल इनकम आती थी बीस लाख रुपए साल की ना रेंटल इनकम आती थी। और मिस्टर चालू की बीबी थी मिसेस भालू, मिस भालू थी। तो इसने क्या किया ना, ये इसके ये हाउस वाइफ थी, इसकी कोई इनकम नहीं थी, इस ये ज़ीरो रुपये कमाती थी, मतलब कुछ नहीं कमाती थी, पति के पैसे उड़ाती थी, तो ये खर्चा करती थी। तो मिस्टर चालू ने क्या दिमाग लाया, ये बीस लाख की इनकम ना मैं इसको ट्रांसफ़र कर देता हूँ, ये हाउस प्रॉपर्टी मैं इसके नाम पे कर देता हूँ, और जो टैक्स है ना फिर ये मतलब इसके हैंड्स में वो इनकम टैक्सेबल होगी, और अगर इसके हाथ में टैक्सेबल होती है तो इसकी तो इनकम है, तो इसको जो बेसिक एग्जाम्पशन है या फिर डिडक्शन है ना, उसका बेनिफिट नहीं मिल रहा था। तो इसने बोला कि मैं इसको ट्रांसफ़र कर देता हूँ, इनकम इसकी कोई इनकम भी नहीं है दूसरी वाली, तो हाउस प्रॉपर्टी इसने इसके नाम पर ट्रांसफ़र कर दी बिना कुछ पैसे लिए, सिर्फ पेपर पेपर पे उसने ट्रांसफ़र कर दी उसको, ठीक है, बिना कंसिडरेशन के, और इनकम दिखा दी इसकी बीस लाख की और सारे डिडक्शन ले लिए, और जितने भी बेनिफिट इनकम टैक्स से मिलते हैं मान लो वो सारे ले लिए, बेसिक एग्जम्पशन स्लैब रेट का जो फ़ायदा मिलता है वो सारे फ़ायदे लेके उसने ऐसे अपनी टैक्स की लाइबिलिटी को कम कर दिया। तो इस चीज़ को रोकने के लिए डीम्ड डीम्ड ओनरशिप का कॉन्सेप्ट है। अगर आप अपने किसी स्पाउस को या माइनर चाइल्ड को ना प्रॉपर्टी को ट्रांसफ़र कर देते हो बिना कंसिडरेशन के या फिर कम कंसिडरेशन के अंदर, तो वो प्रॉपर्टी के ओनर आप ही माने जाओगे, इवन दो आपने लीगली उसको ट्रांसफ़र कर दिया है। तो यहाँ पर आपका ये चैप्टर खत्म हो जाता है, आप इसके सारे क्वेश्चन आप कर सकते हो।